आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ DIY पोर मिनिमाइजिंग पैक यह पैक स्पेशली उनके लिए है जिनको लाज़ पोर्स की प्रॉब्लम है फेस पर जो हमारे पोर्स होते है उसमें से एक सीबम क्रियेट होता है जिसकी वजह से हमारी जो स्किन है वो ओली होने लगती है जिसकी वजह से हमारे फेस पर ब्लैक हैड्स पिंपल्स एकने इस तरह की प्रॉब्लम होने लगती है तो यह जो पैक है इससे जो आपके पोर्स है वो मिनिमाइज होंगे यानि की श्रिंक होंगे जिससे जो बाहर की डस्ट है वो अंदर नहीं जाएगी बिल्कुल भी औ और फ्लैक हैड्स या फिंपल्स होने के चांसे भी बहुत कम होंगे और यह जो पैक है इससे आपके फेस को कूलिंग इफेक्ट भी मिलने वाला है हाइड्रेशन भी मिलने वाला है तो चलिए देखते हैं इस डियाईवाई पोर मिनिमाइजिन पैक को बनाना कैसे है इसके लिए हमें चाहिए कर्ड यानि की दही कुकुम्बर और खीरा एंड हल्दी पाउडर सबसे पहले मैं एक बाउल में कर्ड ले रही हो वन अद आफ टेबल स्पून अब मैं इसमें आट करूंगी टू टेबल स्पून ओफ कुकुम्बर जूस एंड लास्ट में अपिंच ओफ टर्मरिक पाउडर कर्ड में लेक्टिक ऐसिड होता है जो हमारे डेट सेल्स को डिजॉल करके हमारे पोर्स को टाइटन करता है इसमें एंटी एकने प्रोपरिटीज भी होती है यह हमारे फाइन लाइन और रिंकल्स को भी रेड्यूस करता है और हमें नैचरल ग्लो प्रोवाइट करता है कुकुमबर जूस हमारे स्किन को ब्राइटन करता है यह हमारे स्किन को कूलिंग एफेक्ट देता है हाइड्रेशन प्रोवाइट करता है हमारे डार्क सरकर्स को कम करता है और हल्दी हमारे फेस के लिए बहुत जादा अच्छी है मैंने यूज़ कर या wild turmeric जो especially हमारे skin के लिए होती है अगर आपके पास ये नहीं है तो आप normal हल्दी भी यूज़ कर सकते है ये हमारा pack ready हो चुका है अगर आपके skin dry है तो आप इसमें honey भी add कर सकते है half tablespoon फ्रेंज ये था हमारा सिम्पल सा DIY पोर मिनिमाइजिंग पैक आपको इस पैक को 20 मिनट तक अपने फेस पर लगाना है उसके बाद आप नॉर्मल वाटर से वाश कर लीजे और इस पैक को आपको वीक में दो बार जरूर यूज़ करना है और आप उसके बाद अपने पोर में डिफ्रेंट जरूर देखें जिनको लाज़ पोर्स की प्रॉब्लम रहती है इस पैशलिए इस प्रॉब्लम राजर प्रॉप्लम रड़ी और देखेंस अ अव्लिए प्रॉब्लम रखेंस पीज़ टिल थन बाद रगोर्ण